प्यारे बच्चों आज हम दो हर्फी अलफास पढ़ेंगे आपको पता है दो हर्फी अलफास किसे कहते हैं? जी, दो हरूफे तहजी आपस में मिलकर अपनी आवाजों और नामों की मदद से नए अलफास बनाते हैं चले आएं, हम इसको सीखते हैं अच्छा, अब मैं आपके सामने हजी लिख रही हूँ जैसे अलीफ और बे इसकी आवाज क्या है? अब अब जब जी, बे, जब कब कब काफ, बे, कब इसके बाद, आप बच्चों को इसी तरह से हरूफे तहजी मिला कर आवाजों के साथ और नामों के साथ पढ़ना सिखाएं इसके बाद आप बच्चों को मश करवाने के लिए कुछ हरूफे तहजी बोर्ड के उपर लिखें और बच्चे उनको आवाजों और नामों के साथ पढ़ते जाएंगे इसके बाद आप बच्चों को इनको जुम्लों में इस्तेमाल करना सिखाएंगे जैसा के बच्चे और आप मिल कर इनको मुकमल करेंगे और बहतर तरीके से बच्चों को पढ़ना सिखाएंगे इसके साथ ही आप जावीद पॉब्लिशर्स की तरफ से महया करदा वर्क बुक का इस्तमाल करते हुए बच्चों को सिखाएंगे कि दो हर्फी अलफाज को किस तरह से लिखा जा सकता है और जुम्लों में कैसे इस्तमाल किया जाता है उसी तरह से आप छोटी छोटी एक्टिविटीज क्लास में करवाएंगे जिससे बच्चा बेहतर तरीके से दो हर्फी अलफाज को पढ़ना और लिखना सीख चाएगा उमीद करती हूँ आपने इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा होगा अपना बहुत सारा खिया रखेगा और जुले रहे बोलती किताबों के साथ